आपको मैंने कसम उठा रही है कि भैया ये इस चैप्टर से, इस सब्जेक्ट से आपको मैं मोहब्बत करा के ही रहूँगा। कोई फालतू बात लेकर नहीं आया हूँ, सिर्फ पढ़ाई की बात लेकर आया हूँ। इन accountancy क्वेश्चन रिपीट होते हैं क्या? देखो कि यार मैं कमा तो रहा हूँ, तुम पढ़ के क्या करोगे, तुम्हारे पास तो पैसा आ ही जाएगा। राइट को राइट क्यों बोलते हैं, राइट को पोकीमोन क्यों नहीं बोलते? बेट कर सकता हूँ, ऐसा वन शॉट आपने किसी भी चैनल पे नहीं देखा। सीए फाइनल तक मैं पहुँचा हूँ, मैंने आज तक अपने हाथ में कभी भी एनसीईआरटी नहीं उठाई। बेटा बात व्यूज और उसकी है ही नहीं, वो गंदे वाले कमेंट मुझे पता है कौन कौन से हैं। आप अपनी वाइफ से कहाँ मिले थे? हेलो प्यारे बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत आप सभी का commerce and fun पर, जहाँ टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। अक्सर एक सवाल बच्चे पूछते हैं भैया कि सर यूट्यूब वाले लेक्चर्स के अंदर ना डाउट नहीं हो पाते, लेकिन जो बच्चे स्टार्टिंग से commerce and fun के साथ जुड़े हुए हैं, जिन्होंने मेरा आज तक का हर एक लेक्चर देखा है, तो भैया पहले तो हाजिरी लगाएँ और बताएँ कि मैंने अगर लेक्चर वन यहां पर पोस्ट किया तो उसके एंड में मैंने डाउट पूछे और वो डाउट मैंने लेक्चर टू के अंदर कंसिडर किए, टू के डाउट थ्री में कंसिडर किए, थ्री के डाउट फोर में कंसिडर किए और ऐसे सो ऑन में चलता गया। बट ऑब्वियस बात है, ये यूट्यूब की सारे के सारे जो बच्चे हैं वो धीरे धीरे जुड़ रहे हैं हमारे साथ। हमारा जो काम है वो धीरे धीरे बच्चों तक पहुंच रहा है या बच्चे धीरे धीरे जाग रहे हैं। तो कोई ऑब्वियस सी बात है, मैंने फर्स्ट लेक्चर पोस्ट कर दिया, सेकंड लेक्चर के अंदर डाउट ले लिए, तो सेकंड लेक्चर पोस्ट करने के बाद कोई फर्स्ट लेक्चर देख रहा है तो उसके डाउट बेचारे के रह गए। लेकिन सब्जेक्ट इतना नया है, आपको मैंने कसम उठा रही है कि भैया ये इस चैप्टर से, इस सब्जेक्ट से आपको मैं मोहब्बत करा के ही रहूंगा। तो accountancy से मोहब्बत करने तो कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। तो हमने कुछ दिनों पहले कम्युनिटी पोस्ट डाला और कहा कि भैया हम डाउट क्लासेस लेंगे। स्वागत है आप सभी का आपके पहले डाउट सेशन में। इस डाउट सेशन का नाम रखा है मैंने, मैंने अभी भी रखा पांच मिनट पहले, बच्चों वाली डाउट क्लास, बच्चों की डाउट वाली क्लास। अब ये लेक्चर नंबर वन है। ऐसे पूरे साल में कई रिकॉर्डेड सेशन आते रहेंगे। आप अपने डाउट साम के रखते रहो, कम्युनिटी पोस्ट के जरिए पूछता रहूंगा। ऐसा नहीं है लाइव लेक्चर नहीं लेंगे, एक वक्त आने पर लाइव सेशंस भी होंगे, वहां पर भी आपके लाइव डाउट्स होंगे। अब डाउट इतने इंटरेस्टिंग है बच्चों के, पहली बात तो देखो डाउट कॉमन भी होते हैं। इस वीडियो को आपको एंड तक क्यों देखना चाहिए? क्योंकि हो सकता है ये डाउट आपका भी और आपने ढूंढा ना हो। हर एक बच्चे के डाउट बड़े इंपॉर्टेंट है। कोई फालतू बात लेकर नहीं आया हूं, सिर्फ पढ़ाई की बात लेकर आया हूं। मैंने इंस्टाग्राम पे भी ये पोस्ट डाला था, बच्चों ने वहां पर बहुत सारे फालतू सवाल पूछ लिए। सर आपकी उम्र क्या है, आप अपनी वाइफ से कहाँ मिले थे? अरे भैया मैंने लिखा है साक्षात accountancy वाले डाउट्स पूछने हैं, तुम मेरी Accounts के डाउट पूछ रहे हो, तुम मेरे पर्सनल बही खाते खोल के बैठ गए हो। अरे भैया रुक जाओ,
भारी मिस्टेक हो गया सर, एकदम बलंडर हो गया।
वो पर्सनल बातें बाद में होंगी, ठीक है ना? होंग, अच्छा क्यों ही होंगी, ठीक है। तो बच्चों की डाउट वाली क्लास के अंदर आज हम लेंगे आपके डाउट। सबके स्क्रीनशॉट यहां पर है, बच्चों को भी शाउट आउट मिल जाएगा, उनको भी थोड़ी एनकरेजमेंट होगी और अच्छे डाउट है। और जिन जोन सा डाउट बहुत अच्छा होगा उसके लिए राउंड ऑफ अप्लॉज Ushank तुम्हारे लिए खुद करेगा। चलो जी शुरू करते हैं आज की पहली डाउट क्लास, मजा आने वाला है। चलो जी, तो पहला क्वेश्चन है गुनिका गोयल बाईस, दो दिन पहले ये डाउट आया था।
कह रहे what is demand draft sir ये डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है? देखो मैंने पूरे लेक्चर्स के अंदर डिमांड ड्राफ्ट का जिक्र नहीं किया। बहुत बढ़िया बेटा। डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है ये हमने बताया हुआ है, बताते हैं दोबारा। Selling expense incurred and selling expense amounted का मतलब क्या है? देखो बड़े बारीक डाउट हैं बच्ची के, अगर ये गर्ल है तो ठीक है ना। What is demand draft? बेटा देखो डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है, एक तो होगा कि मुझे अगर आपको पैसे देने हैं तो मैं अपनी जेब से वॉलेट खोलूंगा, कैश निकाल के दे दूंगा, काम खत्म हो गया। लेकिन अब मैं कह रहा हूं कि नहीं, मुझे आपको कैश पैसे नहीं देने, मुझे आपको अकाउंट टू अकाउंट पैसे देने हैं, तो मैं अपनी चेकबुक खोलूंगा और वहां पर चेक फाड़कर आपको दे दूंगा। अब चेक भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सेल्फ का चेक होता है और एक होता है अकाउंट पे ही। अगर मैं आपको सेल्फ का चेक देता हूं, आपको मेरा चेक मेरे ही बैंक अकाउंट जाकर पैसे निकलवाने पड़ेंगे, थोड़ा हेक्टिक है। मान लो आप रोहिणी के या आप रोहिणी में रहते हो और मैं रहता हूं नोएडा में। अब आप नोएडा तो आओगे नहीं मेरे बैंक के अंदर जो मेरी ब्रांच है, वहां से पैसा निकालने, तो बेहतर क्या होता है कि मैं आपको एक अकाउंट पे का चेक दे दूं, आप अपने बैंक में जाओगे, आपका बैंक मेरे बैंक से पैसे निकालकर आपके बैंक में दे देगा। लेकिन इसके अंदर भी एक फ्लॉ है, वो फ्लॉ क्या है कि अगर वो चेक बाउंस हो गया तो, मैंने गलत साइन कर दिए तो, या मैंने मेरे बैंक में पैसे ही नहीं है तो। तो अब इस चीज से बचने के लिए कुछ सरकारी जगहों पर, जैसे अगर आप बीकॉम करोगे या ग्रेजुएशन करोगे या कोई भी एंट्रेंस की कोचिंग करोगे, आजकल तो खैर ऑनलाइन पेमेंट हो जाती है, लेकिन अभी भी कई जगह वो बोलते हैं डिमांड ड्राफ्ट लेकर आओ। कई स्कूलों के अंदर एडमिशन में चेक नहीं चलता, डिमांड ड्राफ्ट चलता है। डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है कि आपको अपने बैंक जाना है, मान लो मुझे पेमेंट करनी है किसी को डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू, तो मैं अपने बैंक जाऊंगा, मैं बोलूंगा भैया इतने रुपए का डिमांड ड्राफ्ट बना के दे दो। वो बैंक मेरे अकाउंट से इतने पैसे काट लेगा और एक डिमांड ड्राफ्ट बनाकर दे देगा जिसके ऊपर नाम लिखा होगा, मान लो गुनिका को मुझे देना है तो गुनिका का नाम लिखा होगा। अब मैं वो डिमांड ड्राफ्ट गुनिका को दे दूंगा, मैं पोस्ट भी कर सकता हूं, कहीं खो गया तो कोई दिक्कत नहीं, गुनिका के अकाउंट में ही जाएगा। तो गुनिका को मैं वो डिमांड ड्राफ्ट दे दूंगा, गुनिका अपने बैंक में जाएगी, श्योर शॉट मेरे अकाउंट, आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। क्यों? क्योंकि बैंक ने ये जिम्मेदारी ली, क्योंकि उसने पहले मेरे बैंक से पैसे काट लिए। तो बैंक ड्राफ्ट जो होता है, डिमांड ड्राफ्ट जो होता है, वो ऑलरेडी क्या होता है बेटा, श्योर शॉट होता है, वहां बाउंस होने के चांसेस नहीं होते। एक तरीका है एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करने का। ठीक है जी, समझ में आ गया होगा। डेप्रीसिएशन का मतलब है fall in the value of asset. ये जो माइक पहना है, मान लो बीस हजार का खरीदा, पचास हजार का खरीदा, धीरे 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 इसकी वैल्यू कम हो रही है, इसको हम बोलेंगे डेप्रीसिएशन। ठीक है जी, fall in the value of asset due to wear and tear, obsolescence, passage of time, बहुत सारी तरीकों से वैल्यू कम होती है, उसको बोलते हैं हम डेप्रिसिएशन। हमारी फर्म का ये खर्चा होता है, एक्सपेंस होता है, लॉस होता है। और दो चीजें एक्सेप्शन होती है यहां पर, जैसे लाइव स्टॉक के ऊपर डेप्रिसिएशन कभी भी नहीं लगेगा, और दूसरा कमेंट में बताना। <laughs> चलो जी, आगे आता है selling expense incurred and selling expense amounted. बेटा एक ही बात है, सेलिंग एक्सपेंस यानी जो माल बेचने का जो खर्चा है वो हुआ है, इनकर्ड हुआ है, अमाउंटेड रुपीज मतलब इतना बना है, दोनों में कोई फर्क नहीं है बेटा, अंग्रेजी का फर्क है, मतलब इतना सेलिंग एक्सपेंस हमने दिया या अमाउंट किया। क्लियर है जी? आपके तीनों डाउट हो गए, अगर हो गए तो एक प्यारा सा कमेंट नीचे जरूर छोड़ना। चलो जी अगला, मैं आपके कमेंट्स की वेट करूंगा, ठीक है जी। मैं देखो, मैं एहसान की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं आउट ऑफ द बॉक्स जाकर आपकी एक क्लास ले रहा हूं, तो एप्रिसिएशन के लिए मुझे सिर्फ एक अच्छा सा कमेंट चाहिए कि आपका डाउट क्लियर हुआ या नहीं हुआ। अगर रह गया तो मैं दोबारा वहीं कमेंट में करूंगा बच्चों। अर्श आठ दो सौ बावन, sir I want to ask that in accountancy question get repeat. Very बढ़िया क्वेश्चन, राउंड ऑफ अप्लॉज। इस क्वेश्चन की मैं अक्सर पूरे साल के अंदर वेट करता हूं कि कोई पूछे। ऑफलाइन में अक्सर दो चार बच्चों ने पूछा है, कहते हैं sir I want to ask that in accountancy question repeat होते हैं क्या? देखो there is very low chance कि एक क्वेश्चन रिपीट हो जाए बच्चा। Accountancy का पूरा का पूरा गेम कॉन्सेप्ट और एंट्री का है। फॉर एग्जाम्पल आपने अकाउंटिंग इक्वेशन चैप्टर पढ़ा, अकाउंटिंग इक्वेशन चैप्टर के अंदर एक ट्रांजैक्शन है, पूरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, उस क्वेश्चन की ट्रांजैक्शन जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे one third of the above goods sold at a profit of twenty percent, half of the amount of received in cash. ये ट्रांजैक्शन थी, डी महापात्र वाला अकाउंटिंग क्वेश्चन का क्वेश्चन था, टी एस गरेवाल का सोलवा या सत्रहवां क्वेश्चन था। उसकी सेकंड एंट्री बड़ी प्यारी है, समझ रहे हो? तो वो किसी और क्वेश्चन में चेप दिया सकता है। इस क्वेश्चन की ये एंट्री, इस क्वेश्चन की ये एंट्री, इस क्वेश्चन की ये एंट्री चेप कर आपने दूसरी जगह डाल दी। ये है माइंड ब्लोइंग क्वेश्चन, ठीक है ना। तो क्वेश्चन होते हैं इंपॉर्टेंट, ऐसा नहीं है आगे जाके बनेंगे, लेकिन mostly entries, point, line, statement, concept वो इंपॉर्टेंट है। नॉट ओनली इन accountancy बेटा, बाकी सब्जेक्ट का तो मैं बता नहीं सकता। मैथ्स और अप्लाइड मैथ्स की बात करेंगे, अप्लाइड मैथ्स के ऊपर बड़ा मुद्दा उठा हुआ है, वो भी मैं at the end of the session बताऊंगा कि अप्लाइड मैथ्स का क्या होने वाला है इस चैनल पर। लेकिन मैथ्स की बात बताऊं, कोर मैथमेटिक्स के अंदर यस इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप टेंथ के अंदर पढ़े तो मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिए थे, इलेवेंथ के अंदर भी आपके वन शॉट ऑलरेडी मेरे चैनल पर है। कौन सा channel? Science and fun nine tenth eleven channel पर है ऑलरेडी, जाकर देख सकते हो। फ्रेश लेक्चर बढ़िया तरीके से, ताबड़तोड़ तरीके से अगले हफ्ते से शुरू हो रहे हैं, ठीक है जी। चलो, अगर हम पीवाईक्यू सॉल्व करते हैं तो उससे हेल्प होगी। हाँ बेटा, तो जैसे टेंथ क्लास, हाँ बिल्कुल, आप accountancy के पीवाईक्यू सॉल्व कर सकते हो। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। बहुत बढ़िया सवाल है, please reply, I really wanted to know this. I hope आपको जवाब मिल गया। ये पांच लोगों का और सवाल था, तभी लाइक किया हुआ है। चलो जी, फिर आता है हर्षित एक्स।
सरोजी, सरोगी, I don't know, चलो आई, मुझे, मैंने आपका नाम हर्षित पढ़ लिया, ठीक है ना। If there is contingent liability, इसके ऊपर मैंने एक अच्छा शॉर्ट डालने शुरू हो गए हैं, आपकी नॉलेजेबल शॉर्ट, आपके accountancy से रिलेटेड शॉर्ट मैंने डालने शुरू कर दिए, वहां पे कंटिजेंट लायबिलिटी आया था। Then why there is no contingent asset? नहीं बेटा, कंटिजेंट असेट कैसे हो सकता है? अब कंटिजेंट असेट पर्सनल लाइफ में हो सकता है। देखो कह रहे कंटिजेंट, देखो अब कंटिजेंट लायबिलिटी क्यों होता है, असेट क्यों नहीं होता, इसका जवाब मैं आपको लेके चलूंगा चैप्टर नंबर 3। एक कॉन्सेप्ट था प्रूडेंस कॉन्सेप्ट। प्रूडेंस कॉन्सेप्ट क्या कहता था? Do not anticipate for profit but do anticipate for losses. For example, ध्यान से देखो, मैं आपको एक बहुत बढ़िया एग्जांपल दूंगा, अगर अच्छा लगे तो नीचे कमेंट में एक बात छोड़ देना, हर्ट छोड़ देना कि मैं एज अ फादर अपनी बेटी के लिए मैं, मैं कमा क्यों रहा हूं, मैं दिन रात मेहनत क्यों कर रहा हूं। देखो भाई, भगवान की दया से मैंने इतना तो कमा लिया कि आज से मैं कमाना बंद कर दूं तो मैं अपने आने वाली जीवन सुखद तरीके से बिता सकता हूं। बहुत हाई फाई नहीं, दुबई नहीं घूम पाऊंगा, लेकिन हाँ हिमाचल में जा सकता हूं, एक साल की एक ट्रिप मार के आ सकता हूं, उत्तराखंड जा सकता हूं, दिल्ली भ्रमण कर सकता हूं, देश भ्रमण कर सकता हूं, साल में एक बारी नॉर्मल फुल्का रोटी दाल चावल खा सकता हूं, ठीक है जी। मैं 5 स्टार होटल में नहीं जा सकता, हाँ, लेकिन इतना मैं जा सकता हूं कि मेरी नॉर्मल लाइफ ठीक हो जाए। लेकिन मैं इत-, मैं इसलिए मेहनत कर रहा हूं कि एक तो मेरी लाइफ थोड़ी सी अपग्रेड हो जाए और दूसरा मेरे बच्चों के लिए एक असेट बन जाए। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ा ना बच्चों को स्कूल भेजना बंद कर दूं कि यार मैं कमा तो रहा हूं, तुम पढ़ के क्या करोगे, तुम्हारे पास तो पैसा आ ही जाएगा। देखो क्या कहते हैं, do not anticipate for profit. या फॉर एग्जाम्पल मैं जब छोटा था तब मैं इसलिए थोड़ा ना मेहनत कर रहा था कि यार बाप दादाओं का पैसा तो मुझे मिल ही जाएगा, मैं क्यों मेहनत करूं। तो अगर ऐसा है, देखो वही तभी तो हर एक बच्चा मेहनत क्यों करता है, जबकि उनके पास पुश्तानी पैसा होता है, लेकिन फिर भी वो मेहनत क्या कर रहा है, क्योंकि do not anticipate for profit but do anticipate for losses. तो लॉसेस के लिए एंटिसिपेट करना जरूरी है, प्रॉफिट के लिए नहीं है। तो कंटिजेंट एसेट मतलब अगर हमने किसी पे केस कर रखा है और उसका पैसा हमको मिलने वाला है, इसके लिए हम एंटिसिपेशन नहीं करेंगे। लाइबिलिटी, लॉसेस, इसके ऊपर आपको एंटिसिपेशन करना है। I think आपको समझ में आ गया होगा। और कंटिजेंट लाइबिलिटी क्या होती है, अगर आपको नहीं पता तो शॉर्ट डाला है, actual liability versus contingent liability, जाकर इसी चैनल पर देख लो। Why there is no closing of stock in trial balance. वैसे तो बेटा ये आपने बहुत जल्दी पूछ लिया, जबकि आपका ये वाला क्वेश्चन मुझे पसंद आया था, ये मैंने भी कराया ही नहीं है ट्रायल बैलेंस। फिर भी आपको बता दूं क्योंकि वो एडजस्टेड नहीं होता। अगर वो एडजस्टेड हो जाता है परचेजेस के अंदर, इसलिए वो तो वो आपका शो किया जाता है ट्रायल बैलेंस में। जब तक एडजस्टेड नहीं होता वो फुट नोट पे एज एडजस्टमेंट शो होता है। उस बच्चे को समझ में आ रहा होगा जिसने चैप्टर पढ़ लिया, नहीं आ रहा तो छोड़ दो, क्योंकि ये भी टॉपिक हमने नहीं पढ़ा है। ठीक है जी। इसके बाद एक आ, हर्ष मिश्रा 817 का क्वेश्चन है, give debit and credit rules of liability, revenue and gains. तो बेटा ये हमने पूरा का पूरा चैप्टर करा रखा है बेटा, आई थिंक आपने नहीं देखा। चैप्टर का नाम है rules of debit and credit, बड़ा प्यारा चैप्टर बनाया है, बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके लिए, उसको जरूर देखना चाहिए। तो यहाँ पर जाकर आपको देखना है। Which transaction should be first recorded, journal या लेजर? बेटा पहले जर्नल रिकॉर्ड होगा फिर लेजर रिकॉर्ड होगा। स्टेट द रीजन, ऐसा क्यों? देखो जर्नल को प्राइमरी बुक बोला जाता है और लेजर को सेकेंडरी बुक बोला जाता है, इसलिए। और ऑब्वियस सी बात है हर चीज का बेटा यहाँ पर कारण भी नहीं है। सुनो, ये एक फ्लो बनाया गया, एक तरीका बनाया गया हमारे एंसेस्टर्स द्वारा, हमारे पूर्वजों द्वारा, हमारे विद्वानों द्वारा, ठीक है ना। अब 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 अब, अब हम यहाँ पर हर चीज के ऊपर क्वेश्चन नहीं उठा सकते, समझ रहे हो। अब आप यहाँ पे क्वेश्चन उठाते हो कि भैया क्यों असेट बढ़ने पर debit होता है, उसका कारण तो किसी के पास नहीं है, वो तो रूल बना रखा है। अगर आपको इसका जवाब चाहिए तो पहले मुझे एक जवाब बता दो कि आप हमेशा लेफ्ट हैंड साइड ड्राइव क्यों करते हो, आप हमेशा ग्रीन लाइट पे ही क्यों चलते हो, ग्रीन के अलावा और भी तो बढ़िया कलर्स हैं, ऑरेंज वाइट एंड मतलब ये रेड येलो और ग्रीन का इस्तेमाल ही क्यों किया जाता है, राइट को राइट क्यों बोलते हैं, राइट को पोकेमॉन क्यों नहीं बोलते। बहुत सारे ऐसे सवाल है यार। एक साल के अंदर बारह ही महीने के होते हैं, छह महीने भी तो हो सकते थे साठ साठ दिन के, इसके पीछे कोई कारण नहीं है, जिसने सोचा उसने बता दिया। अच्छा, अब वो जो कारण दे सबको एक्सेप्टेबल होगा, जो भी वो कारण दे आपको मानना पड़ेगा, क्योंकि भैया उसने बना के निकल लिया वो तो, ठीक है ना। तो इसका कोई कारण नहीं है। Define ledger account in accounting terms, हम चैप्टर पे आएँगे बेटा जरूर बताएँगे, ठीक है ना। तो ये debit एंड credit रूल्स, मुझे ये वाला लेक्चर, ये वाला आ, मैं डाउट इसलिए लेकर आया कि ताकि मैं ये अनाउंस कर पाऊँ कि debit rules of debit and credit lecture आ चुका है, प्लीज जाओ और उसको देखो, क्योंकि अगला चैप्टर जो होगा वो जर्नल होगा। अच्छा, अभी आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात और करना चाहूंगा कि आप लोगों ने उस क्वेश्चन में, उस कम्युनिटी पोस्ट के अंदर बहुत सारे ये डाउट पूछे कि सर जर्नल नहीं हो रहा, जर्नल एंट्रीज नहीं हो रही, सर ये वाली जर्नल बता दो। तो मैं आपको बताना चाहूंगा बेटा, मैंने जर्नल एंट्रीज अभी तक चैप्टर नहीं कराया है। मेरा अगला वन शॉट जर्नल एंट्री के ऊपर ही होगा और मैं आपसे बेट कर सकता हूं ऐसा वन शॉट आपने किसी भी चैनल पे नहीं देखा। बिना बनाए बोल रहा हूं, मैंने बनाया नहीं है वन शॉट, बिना बनाए बोल रहा हूं, ऐसा पावर पैक वन शॉट आपने पूरे के पूरे, बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं मैं, कहीं नहीं देखा होगा। तो बहुत बढ़िया लेक्चर ऑन द वे है, बड़ी मेहनत कर रहा हूं मैं, ऐसी चीज बना रहा हूं, ऐसा वन शॉट बना रहा हूं जिसमें आपको कोई डाउट नहीं बचेगा। प्रैक्टिस करनी पड़ेगी उसके बाद, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन बड़ा मन से एक चीज आ रही है। क्यों? क्योंकि जर्नल एक ऐसा टॉपिक है, अगर वो किसी बच्चे का कमजोर रह गया तो हमेशा गाली देता रहेगा टीचर को, या अपने आप को, या commerce को, या accountancy को। और जर्नल अगर स्ट्रॉन्ग करना है तो मैं आपको बोल दूं भैया rules of debit and credit chapter को चार्ट लो, समझ में आ गई बात? करोगे बात? चलो बहुत बढ़िया। इसके बाद फिर पूजा बत्रा कहती हैं जी what is difference between revenue and receipt. देखो रेवेन्यू एंड रिसिप्ट, बेटा देखो पहली बात तो बताऊं, रिसिप्ट का मतलब होता है पैसा मिलना। पैसा अगर आपकी फर्म में आ रहा है उसको रिसिप्ट कहोगे। अब रिसिप्ट जो होती है वो दो प्रकार की होती है, पहला रेवेन्यू रिसिप्ट जिसको सिर्फ रेवेन्यू भी कह सकते हो, और एक होती है कैपिटल रिसिप्ट, एक होती है कैपिटल रिसिप्ट। तो रिसिप्ट का ये एग्जाम्पल है, रिसिप्ट का ये टाइप है। रिसिप्ट का पहला टाइप रेवेन्यू रिसिप्ट, यानी वो रिसिप्ट जो मिलने पर ना तो आपकी कोई लाइबिलिटी पैदा हो ना ही कोई असेट कम हो जाए। जैसे अगर ट्यूशन फीस मुझे मिलती है, वो मेरी लाइबिलिटी पैदा नहीं हो रही, मुझे काम के पैसे मिल रहे हैं। एक दूध वाला जब दूध बेचा तो उसके गले में पैसा आता है, वो उसका रेवेन्यू रिसिप्ट है, उसके काम के पैसे हैं। मैंने किसी को ब्याज पे पैसे दे रखे हैं, जो मुझे ब्याज देकर जा रहा है वो भी मेरा रेवेन्यू रिसिप्ट है। क्यों? रेवेन्यू रिसिप्ट क्या है? क्यों? क्योंकि भैया वो मुझे मेरे काम से मिल रहा है। क्योंकि उसके बदले मान लो अगर मैं एक फाइनेंस का काम कर रहा हूं, मुझे ब्याज मिल रहा है, तो मैं कौन हो गया बेटा? एक रेवेन्यू रिसिप्ट। जो ब्याज हो गया वो रेवेन्यू रिसिप्ट हो गया। क्यों? क्योंकि इससे ना तो मेरा कोई असेट कम हो रहा है, ना ही मेरी कोई लाइबिलिटी पैदा हो रही है। हाँ, लेकिन अगर मैं एक ट्यूशन टीचर हूं और बैंक से जाकर मैं लोन उठा के ले आता हूं, तो मेरा पैसा तो बढ़ गया, बिजनेस में पैसा तो आ गया, लेकिन मेरे सर पे बोझ भी तो बढ़ गया। मैंने पुराना एसी उतारा और बेच दिया, पैसा तो आया लेकिन एक असेट भी तो कम हो गया, उसको बोलते हो कैपिटल रिसिप्ट। क्या बोलते हो? कैपिटल रिसिप्ट। समझ में आ गया बेटा? डाउट अच्छा था। चलो जी, फिर आता है महारानी कोकोमती, नाम बड़ा प्यारा है बेटा आपका। इस लड़की ने स्पैम ही कर रखा था, एनसीईआरटी पढ़नी है या अकाउंट है। अच्छा, ये भी बहुत ज्यादा अटपटा सवाल है। जब मैंने rules of debit and credit post किया तो इसके अंदर कमेंट आते हैं कि सर ये कौन सा चैप्टर है, ये तो हमारी बुक में अंदर चैप्टर ही नहीं है। जब मैंने डबल एंट्री सिस्टम पोस्ट किया, कहते सर ये कौन सा चैप्टर है, ये तो चैप्टर ही नहीं समझ में आया। तो मैं आपको बता दूं, मैं आपको पेन उठा लिया, देखो भाई तुम्हारे भाई ने, अब मेरी बात समझना, हम क्या मैंने आज तक Accounts की एनसीईआरटी देखी है? बताना मत किसी को। Being an commerce teacher, being an accounts teacher, CA final तक मैं पहुंचा हूं, मैंने आज तक अपने हाथ में कभी भी एनसीईआरटी नहीं उठाई, देखी नहीं, दिखती कैसे, कवर पेज इमेज ही नहीं है मेरे दिमाग में कहीं। मैंने आज तक एनसीईआरटी नहीं पढ़ी, आज तक नहीं देखी। मुझे पता है कई कुछ स्कूल लगाते हैं, आपको खरीदनी पड़ती है, वो बंडल में ही आ जाती है। हम गवर्नमेंट स्कूल के पढ़े थे तो हमें बाहर से किताबें खरीदनी होती थी, तो हमारे टीचरों ने तो पहले ही कह दिया था बेटा इसको खरीदने की कोई जरूरत नहीं है। हम लोगों ने जो किताबें पढ़ी हैं मैंने अपने जीवन में, वो पढ़ी है बेटा टी एस गरेवाल। कोई शाउट आउट नहीं है, ये ऐसी चीज़ है बेटा जिसको प्रमोशन की भी नीड नहीं है, कोई पैसा नहीं देता टी एस गरेवाल में, उसको जरूरत भी नहीं है। आज अमूल मक्खन को प्रमोट करने की कोई नीड थोड़ा ना है। टी एस गरेवाल मैंने पढ़ी है, डी के गोयल मैंने पढ़ी है, एक वासन करके किताब आती थी वो भी मैंने पढ़ी है। मैंने वो बहुत कम पढ़ी है क्योंकि वो फॉरेन ऑथर की थी। तो डी के गोयल और टी एस गरेवाल ये पढ़नी है।
आपको खरीदनी भी चाहिए। These are not the reference book, ये टेक्स्ट बुक्स है। ये वो वाली किताब नहीं है जिससे आप प्रैक्टिस करोगे, सैंपल पेपर वाली किताब नहीं है ये। ये आज अगर मैं देखूं तो मेरे यहाँ पर पूरा वो बना हुआ है, किताबें बहुत सारी है, Accounts की पता नहीं है या नहीं है। मेरे पास पूरे इंस्टीट्यूट के अंदर T S Grewal, T S Grewal, T S Grewal पड़ी रहती है, या कुछ बच्चे डी के गोयल से भी डाउट पूछ लेते हैं। तो आप दोनों में से कोई एक फॉलो करो। I prefer T S Grewal. मैं जो क्वेश्चन लेकर आता हूँ क्लास के अंदर वो टी एस के होते हैं, आप डी के भी कर सकते हो, मुझे कोई पैसा नहीं दे रहा, दोनों अच्छी किताबें हैं। टी एस मेरे दिल के क्यों करीब है भैया, क्योंकि मैं बचपन से लेकर आता यही इस्तेमाल करता आया हूँ। ठीक है जी। तो एनसीईआरटी पढ़नी है क्या accountancy के लिए? मेरा पॉइंट ऑफ व्यू जानोगे तो नो, आप टी एस गरेवाल या डी के गोयल पढ़ो और वहां से आपको सिलेबस मिल जाएगा। ठीक है जी। एक्चुअली क्या है, जो हमारा एनसीईआरटी का पोर्शन है उसके अंदर ना ग्रुप बना रखे हैं, जैसे रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन का पार्ट वन और पार्ट टू है। ये मुझे किसी बच्चे ने स्क्रीनशॉट भेजा था तो मुझे पता चला, मुझे आज तक नहीं पता था। अभी इंस्टाग्राम पे बच्चे ने भेजा, सर आपने rules of debit and credit पढ़ा है पूरी accountancy की एनसीईआरटी के अंदर, ये तो चैप्टर नहीं है। मैंने कहा ऐसा कैसे हो सकता है, मैं कॉन्फिडेंट, मैंने कहा ऐसा कैसे, उसने भेजा तो मैंने देखा वहां पे रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन के दो पार्ट थे, उसके अंदर rules of debit and credit का जिक्र किया हुआ है। अब टी एस गरेवाल और डी के गोयल ने क्या किया, उसके अलग अलग चैप्टर बना दिए, समझ रहे हो। तो रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन में लेजर भी ले आए, जर्नल भी ले आए, तो वो सही नहीं लगा मुझे। तो मुझे लगा कि भैया इंडिविजुअल चैप्टर आएंगे, इसलिए हमारी एनसीईआरटी के हिसाब से शायद पांच सात चैप्टर होते हैं, दस चैप्टर होते हैं, और टी एस गरेवाल के हिसाब से तेईस चौबीस चैप्टर है। तो एक्चुअली वही डिवाइड किया हुआ और बेहतर वर्जन है, ठीक है ना, तो इसको फॉलो करेंगे। इसके बाद एक सवाल आता है बच्चों, महारानी, अच्छा ये भी कोकोमती का, भाई साहब कोकोमती कोकोमती छाई हुई है। क्या कह रहे हैं जी, सिलेबस में कितने चैप्टर है पूरा एक्सप्लेन कर दो। कुछ नहीं करना बेटा, आपको इंडेक्स देखो बहुत सारे, मैं कहना बाईस तेईस चैप्टर है, इसका आप सिलेबस ऑनलाइन जाकर देख लो, आपको मिल जाएगा। बाकी जो मैं करा रहा हूँ यार कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको लाइन वाइज करा रहा हूँ। मैंने आपको चैप्टर टी एस गरेवाल के लाइन वाइज चैप्टर करा रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि कंफ्यूजन होती है जब रेफरेंस बुक चैप्टर मिलती नहीं है तो बेटा आपको खरीदनी पड़ेगी, you have to purchase, ठीक है ना। थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट आपको करनी पड़ेगी, सेकंड हैंड ले लो, पिछले साल की मिल जाएगी, नहीं लेनी तो इस साल की मिल जाएगी। थोड़ी सी तो इन्वेस्टमेंट आपको accountancy में करनी पड़ेगी। ऑल्सो डिलीटेड पोर्शन जो पढ़ाना है, पढ़ना ही नहीं है बेटा, अभी तक ऐसा कुछ भी डिलीटेड पोर्शन नहीं है। Accountancy में कोई टॉपिक डिलीट नहीं होता, जैसे मैथ्स में टॉपिक डिलीट हो जाता है चैप्टर में से, यहाँ ऐसा नहीं होता, यहाँ पे पूरा पूरा चैप्टर ही हटा देते हैं। जैसे अगर आप cbse बोर्ड से तो एनपीओ चैप्टर आज से तीन साल पहले इलेवंथ में आता था, अब नहीं आता। एनपीओ यानी नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। अब ऐसा कुछ भी डिलीटेड नहीं है, उल्टा अब तो सिलेबस बढ़ गया है। बढ़ गया क्या मतलब ऐसा जो सेवेंटी परसेंट डिलीशन वाला कॉन्सेप्ट था ना, वो यहाँ पर लगा ही नहीं था कभी भी, Commerce में लगा ही नहीं था, ठीक है ना। तो जैसा है वैसा ही पढ़ना है, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ नहीं कटा कुछ नहीं बढ़ा, सब कुछ पढ़ना है। सिस्टिक मैप में सो that clear पता हो कि क्या करना है। बेटा मैं आपको बता दूं, अभी हम लोग rules of debit and credit पर हैं, इतना पढ़ लो, इतना मैं आपकी मदद कर देता हूं। उसके बाद मैं जाऊंगा बेटा जर्नल चैप्टर पर, उसके बाद मैं जाऊंगा लेजर पर, उसके बाद जाऊंगा मैं ट्रायल बैलेंस पर। इससे ऊपर मैंने सारे चैप्टर करा दिए हैं।
एक अभी एक सवाल आएगा उसमें बात करूंगा। एक वाउचर चैप्टर है जो मैंने अभी स्किप किया है, वो मैं यहाँ पर कराऊंगा, ठीक है जी। वो मैं इसके बाद मैं ऑफलाइन में भी ऐसे ही कराता हूँ, ठीक है ना। जो मेरा ऑफलाइन पढ़ाने का तरीका है, पेड बैच को कराने का तरीका है, वही मेरा यहाँ पर आप लोगों को पढ़ाने का तरीका है, ठीक है जी। वो मैं बदल भी नहीं सकता हूँ, वो नेचुरली मेरा बाहर आता है। तान्या ग्रोवर कहती है, अच्छा इन्होंने तारीफ की। अच्छा मैं आपको ये भी बता दूं बेटा, ये पीपीटी मैंने नहीं बनाई है, ये पीपीटी मैंने नहीं बनाई है, अभी ये मैंने पहली लाइन पढ़ी है, तो आप, मैं आपको बता दूं कि भैया मैं अच्छे अच्छे कमेंट ही लेकर नहीं आया हूं। ये पीपीटी मेरी टीम ने बनाई है कि सर ये कॉमन डाउट्स हैं, ये आपको लेके जाने हैं, ठीक है जी, मेरी टीम ने बनाई है। Sir first of all you are very brilliant teacher, शुक्रिया जी, and very happy to have this platform. चलो शुक्र है आप तक पहुंचा ये platform. Sir please answer my question, that is I have been given holiday homework in accountancy to collect each source of document, cash memo bill. तो इनका जो डाउट है ये, ये उसी चैप्टर से है जो मैंने अभी तक नहीं कराया, वो है वाउचर। लेकिन वाउचर के बारे में हमने बेसिक टर्म्स के अंदर पढ़ा था, तो हम बात कर सकते हैं। क्या रे एंड पेस्ट इट, तो ये मुझे मिलेगा कहाँ बेटा? देखो कुछ नहीं मिलता, आप ड्राई क्लीन वाले को ना, ड्राई क्लीन वाले को एक कंबल दे दो, तो वो जो ड्राई क्लीन वाले से बोलना भैया बिल देना, वो कैश मेमो देगा आपको। या किसी भी किराने की दुकान पे चले जाओ, गारमेंट शॉप पे चले जाओ, वो आपको एक बिल दे देगा, उसको कैश मेमो कहते हैं। बिल, इनवॉइस बिल, कभी कोई मोबाइल खरीद लो, क्रोमा चले जाओ, विजय सेल पे चले जाओ, ऑनलाइन से कुछ मंगा लो, तो आपको एक बिल मिलता है, उसको हम इनवॉइस कहते हैं। फिर आपसे चेक की फोटो भी मांगी होगी, तो एक चेक की फोटो पापा की चेकबुक कैंसिल चेक करके फोटो खींच लेना। फिर आपसे पूछा होगा काउंटर फॉइल वगैरह, pay in slip, pay in slip बेटा जरूर पूछा होगा आपसे उस हॉलीडे होमवर्क में, पे इन स्लिप। बैंक चले जाओ, रद्दी के भाव मिलती है बेटा वहां पर, भाव क्या फ्री में पड़ी होती है। किसी बैंक चले जाओ, बोलो मुझे पे इन स्लिप दे दो, तो आपको तीन चार लीफ ऐसे ही दे देंगे, ऐसे ही मिल जाएगी आपको पे इन स्लिप, ठीक है जी। उसके बाद अगर आपको चेक हो गया debit नोट, अच्छा debit, debit note credit note आपको फॉर्मेट ऑनलाइन मिल जाएगा, वो आप वहां से ले लो और स्क्रीनशॉट लेकर लगा दो। तो ये सारी चीजें इजीली अवेलेबल होती हैं, ठीक है जी। And sir I was wondering since कि अच्छा ओ एस आर अकेडमी की फुल फॉर्म क्या है? चलो भैया ओ एस आर अकेडमी की फुल फॉर्म है बेटा ओम साई राम। चलो जी ये भी सवाल आ गया। ये भाई मैं फिर कह रहा हूँ, मेरी टीम ने ये पीपीटी बनाई है, मेरे इसके अंदर कोई हाथ नहीं है, लेकिन सवाल अच्छा है बच्ची का, ये वाला तो बहुत ही अच्छा है, ठीक है, और ये वाले तो भैया तारीफ ही तारीफ है, शुक्रिया। और मेरे को लगता है कि आपको आपके जवाब मिल गए होंगे जो मैंने आपको बताना चाहे थे। चलो जी फिर आता है कन्नू ड्राइंग, भाई साहब शेर की फोटो लगाई हुई है, कह रहे सर एक्रूअल कॉन्सेप्ट और रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन कॉन्सेप्ट में फर्क क्या है सर?
बात तो सही है जी। बड़ी कंफ्यूजन होती है सर कि एक्रूअल कॉन्सेप्ट और रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन। बेटा देखो, दोनों ही एक ही बात कर रहे हैं कि जब इनकम ड्यू होती है तब रिकॉर्ड कर देनी चाहिए, जब रेवेन्यू रिकॉग्नाइज हो गया तब आपको लिख देना चाहिए। यहाँ पर लेकिन एक बात होती है कि यहाँ पर एक्सपेंस और रेवेन्यू दोनों की बात होती है और यहाँ पर सिर्फ रेवेन्यू की बात होती है। तो अगर आपके पास कोई स्टेटमेंट आती है जिसमें सिर्फ रेवेन्यू का संकेत है तो आप ये भी लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, बेटर ये होता है। लेकिन जब यहाँ पर संकेत ही नहीं है कि वो रेवेन्यू की बात कर रहा है या एक्सपेंस की बात कर रहा है तो ये लिखो। जब संकेत है कि वो एक्सपेंस की बात कर रहा है तो ये लिखो। दोनों का मतलब सेम है, मतलब एक्रूअल के अंदर छोटा सा कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन। एवरी इनकम अगर ड्यू हो जाती है तो हमें उसको रिकॉर्ड करनी है वेदर रिसीव्ड और नॉट, ये कहता है रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन। एक्रूअल कहता है एवरी इनकम एंड एक्सपेंस अगर ड्यू हो जाती है तो उसको आपको रिकॉर्ड करना है whether received और not, whether paid और नॉट। ये थोड़ा बड़ा वर्जन है, दोनों सेम बात कर रहे हैं। ये रेवेन्यू यानी इनकम और एक्सपेंस दोनों के लिए बात करता है, ये सिर्फ और सिर्फ रेवेन्यू के लिए बात करता है, बाकी बात सेम है। फिर प्रिया कुमारी कहती है सर आपने अपनी क्वेश्चन वाली वीडियो में कहा था, अच्छा अभी मैंने क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो बनाई थी, ठीक है ठीक है ठीक है, कि चैप्टर फोर का difference between accrual basis of accounting and cash basis of accounting की बात बताई थी, बट सर आपने ये वाला चैप्टर, हाँ बेटा मैंने वहाँ पर ही बोला है, प्लीज इस कमेंट को प्रायोरिटी देना। ओके बेटा दे दी, देखो हमारी टीम ने आपके लिखने से ही प्रायोरिटी दे दी। चलो तो बेटा मैं आपको बताऊँ, चैप्टर नंबर फोर जो है बच्चों, यस मैंने नहीं कराया है क्योंकि वो दो डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन है। मैंने वहाँ पे बात बताई थी कि वो ऑलरेडी हम चैप्टर थ्री में कर चुके हैं, कैश बेसिस और एक्रूअल बेसिस। मैंने वहाँ पे पोल भी मांगा था कि अगर आप कहोगे तो मैं करा दूँगा। अब भी इस वीडियो में अगर अच्छे बच्चे कहते हैं कि सर आप उस चैप्टर को कराओ, क्योंकि उसको कोई देखता नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि उसके अंदर कुछ है ही नहीं, आपको सिर्फ एक डिफरेंस याद करना है कैश बेसिस और एक्रूअल बेसिस। कैश बेसिस में क्या होता है मैं दो मिनट में समझा देता हूं। ऐसा बेसिस जिसके अंदर आ, मतलब वो बेसिस ऑफ अकाउंटिंग जहां पे सिर्फ कैश ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होगी, और एक्रूअल के अंदर कैश और उधार वाली दोनों रिकॉर्ड होगी। यही फर्क है। एक बार डिफरेंस पढ़ लो, चैप्टर रीड कर लो, अगर फिर भी लगता है कि नहीं इस चैप्टर का वन शॉट आना चाहिए तो जर्नल से पहले उसका चैप्टर आ जाएगा। तो मैं आपको दो दिन का समय देता हूं, दो दिन के अंदर अगर मुझे लगता है दस बारह कमेंट अलग अलग बच्चों की आईडी से आए हैं तो मैं वो बना दूँगा, कोई बात नहीं, चाहे व्यू कम भी आएँगे मैं बना दूँगा। अब अच्छा एक और भी मुद्दा आ रहा है व्यू के ऊपर, बच्चे कहीं कमेंट कर रहे हैं व्यू के ऊपर, मैंने पढ़े थे बेटा बहुत सारे कमेंट मैंने ऑलरेडी, जब आप भेजना शुरू करते हो यार हम भी बड़े इच्छुक होते हैं बच्चे क्या क्या सवाल पूछ रहे हैं, लेकिन सिलेक्ट मैंने नहीं किए, लेकिन मुझे ब्रीफ पता है, मैंने डेढ़ सौ के ऊपर कमेंट है, मैंने डेढ़ सौ के डेढ़ सौ पढ़े जरूर है, ये ध्यान रखना, वो गंदे वाले कमेंट मुझे पता है कौन कौन से हैं, ठीक है, सिलेक्ट मैंने नहीं किए।
पारुल नायक कहते हैं कि accountancy के लिमिटेशन में अनरियलिस्टिक इंफॉर्मेशन है। एक लिमिटेशन है, उसका मतलब क्या है? अनरियलिस्टिक इंफॉर्मेशन मतलब ये होती है क्योंकि अकाउंट जो होती है ना, उसके अंदर बहुत सारी चीजें, मतलब बच्चे क्या सवाल क्या है कि लिमिटेशन है Accounts की, चैप्टर नंबर वन की बात कर रही है कि अनरियलिस्टिक इंफॉर्मेशन। देखो हम जब Accounts बनाते हैं पहली बात तो बायस हो जाते हैं, क्योंकि मेरे Accounts अच्छे ही दिखने चाहिए तो खराब बात नहीं लिखते, सही है। या अच्छा प्रॉफिट दिखाने के लिए हम खर्चा कम दिखाते हैं, इनकम ज्यादा दिखा देते हैं, या कम प्रॉफिट दिखाने के लिए कि टैक्स कम देना पड़े तो खर्च ज्यादा दिखा देते हैं, इनकम कम दिखा देते हैं। तो वो एक तो ऑब्वियस बात है अनरियलिस्टिक इंफॉर्मेशन ही देगा। दूसरा, accounting ignores price level changes. एक किताब के अंदर मेरी बिल्डिंग की वैल्यू एक करोड़ नजर आ रही है, लेकिन मार्केट वैल्यू पांच करोड़ हो चुकी है, तो ये भी एक अनरियलिस्टिक इंफॉर्मेशन है। दूसरी बात, डेप्रिसिएशन को चुनने के दो मेथड होते हैं, मैंने आपको बताया था, एक होता है एसएलएम, एक होता है डब्ल्यूडीवी। ये आपने चुना, ये आपने चुना और कितने परसेंट से चुना ये भी आप है। मैंने आपको डेप्रिसिएशन निकालने का तरीका बताया था कि पचास हजार रुपए की मशीनरी है, कबाड़ी वाला दस साल बाद पांच हजार की दे देगा, तो आप हर साल पैंतालीस सौ रुपए डेप्रिसिएशन लगाओगे। अरे ये किसने कहा कि दस साल ही चलेगी वो, और ये किसने कहा कि कबाड़ी वाला पांच हजार ही देगा। तो कुछ ऐसे एजम्पशन बेस्ड हमारे यहाँ पर काम होता है कि एजम्पशन ऊपर नीचे हो जाती है, इसलिए हमारी इंफॉर्मेशन अनरियलिस्टिक रह जाती है, वो सच्चाई से थोड़ी दूर होती है, कभी-कभी तो कोसों दूर होती है। जैसे मैं अपने ओएसआर अकेडमी में बिल्डिंग की वैल्यू बताऊं तो वो लगभग लगभग छत्तीस से लेकर अड़तीस लाख रुपए है, लेकिन भाई मैं कह रहा हूं जिस प्रॉपर्टी के अंदर हम लोग क्लासेस लेते हैं वही एक करोड़ रुपए से ऊपर है। क्यों? क्योंकि उसकी बुक वैल्यू कितनी है, छत्तीस लाख, लेकिन मार्केट वैल्यू एक करोड़ रुपए से दो करोड़ रुपए से ऊपर है। तो कहानी यहां पर यह है कि वो कोसों दूर है, कोसों दूर है, लेकिन ठीक है, ये एक हमारी लिमिटेशन तो है ही है। एंड सर it is, ये एनसीईआरटी वाला आपको जवाब मिल गया होगा, important to read NCERT of account if we are studying from DK Goyal. नहीं बेटा, डीके गोयल से पढ़ रहे हो तो बहुत बढ़िया किताब है, एनसीईआरटी पढ़ने की कोई नीड नहीं है। DK Goyal line to line पढ़ लो, बहुत बढ़िया। चलो जी, अगला सवाल यश शर्मा का है। Sir I have a doubt, I have paid rent, it is deducted from capital. ठीक है जी, क्योंकि खर्चा कैपिटल से कम होता है। And asset, why it is deducted from capital. बेटा बताया था जब हम अकाउंटिंग क्वेश्चन करते हैं, अकाउंटिंग क्वेश्चन, वैसे दुनिया जहान के सारे एक्सपेंसेस और लॉसेस कैपिटल से ही माइनस होते हैं। जब हम जर्नल सीखते हैं तो वहां पर हमें डायरेक्ट नहीं माइनस करने को बोलता, लेकिन इवेंचुअली जब आप साल के एंड में जाओगे तो बैलेंस शीट बनाओगे तो बैलेंस शीट में से ही लॉस माइनस हो जाता है या प्रॉफिट प्लस हो जाता है। अभी हम क्या कर रहे हैं, रेंट पे कर रहे हैं तो भी कैपिटल में से माइनस, सैलरी पे कर रहे हैं तो भी कैपिटल माइनस, लेकिन आगे जाके जब आप और मैच्योर हो जाओगे, इसी साल की बात कर रहा हूं, तो आप सारे के सारे एक्सपेंस को क्यूमुलेट कर लोगे, सारी सारी इनकम को क्यूमुलेट कर लोगे। इनकम ज्यादा है एक्सपेंस कम है तो प्रॉफिट हो गया, इनकम कम है एक्सपेंस ज्यादा तो लॉस हो गया, प्रॉफिट है तो कैपिटल में प्लस, लॉस है तो कैपिटल माइनस, तो इवेंचुअली वो खर्चा भी तो वहीं पे माइनस हो रहा है। तो बिल्कुल सत्य बात है, ये रूल है, इसके ऊपर ना आप क्वेश्चन उठा सकते हो ना मैं। दूसरा तरीका है समझाने का कि यार एक मैंने ना पैसा इनपुट किया है बिजनेस के अंदर, मैं बिजनेस चला रहा हूं, अब जब मेरा प्रॉफिट आ रहा है, जब पैसा आ रहा है तो मेरी कैपिटल बढ़ रही है, तो पैसा जा रहा है तो कैपिटल माइनस भी तो होनी चाहिए, बढ़ रही है डेली मेरी कैपिटल। जब आपने शायद मेरा वन शॉट नहीं देखा बेटा, वहां जब कैपिटल की बात हो रही तो मैंने कहा था इट इज हाईली फ्लक्चुएबल। मैंने ये भी बताया था कि मेरा जो ऑफलाइन सेंटर है वो अठारह हजार पांच सौ रुपए में खुला था अठारह मार्च के दिन, आज से कई साल पहले। तो वहां पर उस समय मेरी कैपिटल अठारह हजार पांच सौ थी, लेकिन आज मेरी कैपिटल करोड़ों रुपए में जा, जा चुकी है। क्यों? क्योंकि मैं कमा रहा हूं, खर्च कर रहा हूं, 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 लेकिन कमा ज्यादा रहा हूं, खर्च कम कर रहा हूं। और ये खर्चा मैं पर्सनल नीड की बात नहीं कर रहा हूं, पर्सनल तो है ही है, मैं बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ही बात कर रहा हूं। ठीक है बेटा। Suppose I paid rent by taking a loan from bank, तो क्या होगा? कोई दिक्कत नहीं, तो दो एंट्री हो गई बेटा, ये एक एंट्री नहीं है, दो एंट्री है। पहले तो आपने लोन लिया तो आपका कैश बढ़ा और आपकी लाइबिलिटी बढ़ गई, फिर आपने रेंट पे किया, आपका कैश कम हो गया, फिर आपकी कैपिटल कम हो गई। ये दो अलग अलग एंट्री है, एक एंट्री नहीं है, क्योंकि आपने रेंट भी दिया है और आपने लोन भी लिया है। आई होप आपका जवाब समझ में आ गया होगा। किसी ने लाइक नहीं किया, पता नहीं क्यों, कोई बात नहीं। मान्या ढींगरा का एक सवाल है, कह रहे अकाउंटिंग क्वेश्चन के ये कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन हैं। चलो जी आओ कर लेते हैं, कर लेते हैं, आपका भी डाउट हो जाएगा। देखो अब देखो ऐसे सवाल में मजा आता है मुझे। Cheque received by Radha Mohan चालीस रुपए का, चालीस नहीं चालीस हजार रुपए का। Excess amount was sold goods at twenty percent profit. बेटा मेरे को तो ये समझ नहीं आया, ये समझ नहीं आया क्या लिखा है। Cheque received from Radha Mohan चालीस हजार, ये वर्ड तो बेटा मैंने आज तक नहीं देखा। Excess amount were sold a goods at a profit of twenty percent. चलो मैं मान के चल रहा हूं ये चालीस हजार रुपए राधा से इसलिए मिले क्योंकि हमने उसको माल बेचा था चालीस दो बीस परसेंट प्रॉफिट पर, तो मैं मान के चल रहा हूं आप ये पूछ रहे हो। तो मुझे नहीं पता मेरे गुड्स का कॉस्ट प्राइस क्या था, थोड़ी मैथ्स लगाते हैं, लेट करते हैं कॉस्ट प्राइस को एक्स, तो एक्स में ट्वेंटी परसेंट ऑफ अगर मैं एक्स जोड़ता हूं तो बेटा कितना आता है, चालीस हजार रुपए आता है। ठीक है जी, ओके। तो यह आ गया वन ट्वेंटी एक्स अपॉन में हंड्रेड इज इक्वल्स टू आ गया चालीस हजार। तो मेरे एक्स की वैल्यू आ गई चार लाख चालीस हजार इंटू में हंड्रेड डिवाइड बाय वन ट्वेंटी, ये मेरी वैल्यू आ गई। ठीक है, जो भी वैल्यू आएगी आप सॉल्व कर लेना, मुझे अमाउंट्स में कुछ फेर फेर लग रहा है, बाकी आप देख लेना। मान लो ये वैल्यू आती है आपकी छत्तीस हजार, मान लो भैया एग्जाम्पल के तौर पे, वो आप कमेंट में बता देना, मान लेते हैं छत्तीस हजार। तो छत्तीस हजार की चीज आपने कितने बेच दी, चालीस में बेच दी। अब तो समझ में आ गया ना। तो बैंक बढ़ गया, यानी, अ, चेक मिला तो बैंक बढ़ गया चालीस हजार से, स्टॉक कम हो गया छत्तीस हजार से, चार हजार आपका कैपिटल में प्लस हो जाएगा। मैं क्वेश्चन अगर सही समझ पा रहा हूं तो one tenth of the machinery is sold at a loss of ten percent. बेटा मुझे वैल्यू नहीं पता कितनी की मशीन थी, जितने की मशीन थी मान लेते हैं एक लाख की मशीन दिख रही थी, एक लाख का टेन, वन बाय टेन, आपने पूरी इंफॉर्मेशन नहीं भेजी है बेटा, तो दस हजार की मशीन आपने बेच दी at a loss of ten percent. तो at a loss of ten percent मतलब हजार रुपये और कम कर दो, नौ हजार की बेच दी, तो नौ हजार रुपये हमारा कैश बढ़ जाएगा।
पैसे तो आएंगे ना, मशीनरी बेची है, और ये मशीनरी कम हो जाएगी कितने से बेटा हमारी, दस हजार से, और हमारा लॉस हो गया तो कैपिटल कम हो जाएगी बेटा हमारी एक हजार से। ठीक है जी, ये एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको समझा दिया, उम्मीद रखता हूं कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। बहुत ही बढ़िया। आगे कहते हैं अकाउंटिंग क्वेश्चन के बाद बैलेंस शीट बनाना जरूरी है। इसका जवाब वैसे आपको किसी एक मित्र ने दे दिया था नीचे, लेकिन मैंने कहा हम भी इसका जिक्र कर ले। वो जिक्र ये है कि नो, जब तक नहीं पूछा जाएगा तब तक बैलेंस शीट आपको नहीं बनानी। ठीक है जी, आगे बढ़ने से पहले कुछ कॉमन सवाल के जवाब ले लेता हूं। सबसे पहला सवाल जर्नल वाला ले लिया मैंने। दूसरा, सर अप्लाइड मैथमेटिक्स का क्या होगा? कई बच्चे मुझे ये कह रहे हैं कि सर आप व्यूज के पीछे जा रहे हो, आप हमारा कैरियर नहीं देख रहे हो। बेटा बात व्यूज और उसकी है ही नहीं, बात यह है कि मैं अप्लाइड मैथमेटिक्स, देखो मैंने कोर मैथमेटिक्स वहां पढ़ा रहा हूँ, science and fun, core mathematics की बात बताऊँ, science and fun nine tenth eleventh पर। रही बात अप्लाइड मैथमेटिक्स की, I try my level best कि मैं ऑडियंस जनरेट कर पाऊँ, मैं एक ऑडियंस बिल्ड कर पाऊँ। फिर मेरी टीम ने कहा let's wait, थोड़ा सा वेट करते, और जब तक हमारा Accounts का सिलेबस थोड़ा कंट्रोल नहीं हो जाता उसके बाद से कुछ लेक्चर डालना शुरू करेंगे, इंपॉर्टेंट वर्जन। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं अप्लाइड मैथमेटिक्स नहीं पढ़ाऊंगा, बट मैं ये कह रहा हूं I am waiting for a certain time, ठीक है ना। तो मुझे पता है कुछ बच्चों का लॉस हो रहा है, कुछ बच्चों का वो हो रहा है, बट चीज़ ऐसी चल रही है, ठीक है ना। मतलब मैं वो फीलिंग आपको एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा हूँ, बट मैं देखो इससे पीछे नहीं भाग रहा हूँ। मैंने उस कमेंट को देखा और उसके बारे में बात भी कर रहा हूँ, तो यानी कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं आपकी डिमांड भी है और मैं सप्लाई करना भी चाह रहा हूँ। बट चीज़ें कुछ ट्रैक पर आ जाएं, अब वो चीज़ें मैं यहाँ पर खोल नहीं सकता, जैसे कि जैसे वो ट्रैक पर आ जाएंगे आपको आपका लेक्चर मिल जाएगा। वो पचास हज़ार वाली बात भूल जाओ, ये मैं आपको ऐलान कर देता हूँ, और ये क्लिप काट के दोस्तों को भेज देना, ठीक है जी। तीसरा बड़ा मुद्दा, सर ट्वेल्थ क्लास की पढ़ाई यहाँ पर होगी क्या? तो मैं यहाँ पर ऐलान कर देता हूँ, ट्वेल्थ क्लास अभी फिलहाल इस चैनल पर शुरू नहीं होगा, ठीक है जी। हमने पोल डाला था, अब देखो फिर वही gradually we have to increase eleventh. अभी हम फोकस करेंगे, देखो यार मेरे पास नाइन्थ भी है, मेरे पास टेंथ भी है, मेरे पास इलेवंथ भी है, मेरे पास ट्वेल्थ भी है, और मैं नहीं चाहता कि मैं किसी सपोर्ट टीचर को बुलाकर तुमको पढ़वा दूं, ठीक है जी। मैं चाहता हूं कि मैं ही पढ़ाऊं सब कुछ, तो ऑब्वियसली बात है it needs time, इसलिए अप्लाइड मैथमेटिक्स में वो डिवोशन, क्योंकि एक बार मैंने शुरू कर दी तो मैं पीछे नहीं हट पाऊंगा। अगर मैंने ट्वेल्थ शुरू कर दी तो मैं पीछे नहीं हट पाऊंगा, क्योंकि मैंने आपको वादा दे दिया, मैंने आपको एक उम्मीद दे दी। अब यहां पर accountancy इलेवेंथ की शुरू हुई है तो मां कसम खा के कह रहा हूं आखिरी चैप्टर तक पढ़ाऊंगा, चाहे कुछ हो जाए, चाहे कुछ हो जाए, मैं पढ़ाऊंगा।
ठीक है ना? तो इसलिए ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स नहीं हो पाएगी। ट्वेल्थ की मैथ्स हो रही है, कोर मैथमेटिक्स, वहाँ तो भाई तीन लेक्चर आ चुके हैं। साइंस एंड फन मैथ्स वहीं होगी, science and fun nine tenth eleven channel पर। इलेवेंथ की Accounts यहाँ चल रही है, इको यहाँ चल रही है, बीएसटी यहाँ चल रही है, फिलहाल यही चलेगा। अप्लाइड मैथमेटिक्स बहुत जल्द शुरू करूंगा, जैसे थोड़ा सा फ्री हो जाता हूँ टाइम कॉन्स्ट्रेंट से, तो I request you कि मैं जरूर करूंगा। ये भी क्लिप काट के दोस्तों तक बता देना, ठीक है जी। And don't take it otherwise, मैं कभी भी किसी बच्चे का, देखो मैं तो आपको जानता भी नहीं हूँ यार, मैं तो आपकी शक्ल भी नहीं देखी, तो मैं आपको बुरा क्यों चाहूंगा, ठीक है ना। अब बच्चा एक सर कहते हैं कि आप बड़े सेल्फिश हो रहे हो, कौन नहीं है सेल्फिश इस दुनिया में, कौन नहीं है? आप मुझे बताओ, क्या आप नहीं हो, क्या मैं नहीं हूँ? सारे हैं। तो कुछ चीजों को अलाइन करना पड़ता है तब जाके वो चीज होती है। मान लो मैं दो दो लेक्चर डाल दूं, तीसरा डालूं, फिर तो और खराब हो जाएगा, आपको फिर मेरा टेस्ट लग जाएगा, आप बोलोगे यार इस सर से ही पढ़ना है, या समझ रहे हो। तो दो चैप्टर डालने के बाद तीसरा डालूं वो मुझे खराब लगता है। तो मेरा हमेशा वर्डिक्ट ये रहता है कि भैया एक बार अगर शुरू कर दूं तो उसके बाद खत्म ना करो। तो जब मुझे लग जाएगा कि yes I can do every chapter of applied mathematics, lecture आने शुरू हो जाएंगे, मेरा वादा है आपको, ठीक है ना। चलो बाकी एग्जाम टाइम पे मैं तुम्हारे साथ हूँ भाई, ये वादा लेके चलना, इतना पढ़ा दूंगा अप्लाइड मैथमेटिक्स, जबकि मैं आपको, चलो यार छोड़ो फिर कंट्रोवर्सी हो जाएगी। चलो आगे देखते हैं, फिक्टिशियस असेट क्या होते हैं। मुझे लगता है नहीं ज्यादा सवाल बचे हैं। फिक्टिशियस असेट वो होते हैं जिनका असेट होने का दर्जा उनको दिया जाता है, वो होते नहीं है, वो असेट होते नहीं है। इसके ऊपर एक स्टोरी सुनाता हूं। स्टोरी क्या है, जब नोटबंदी हुई तो मेरे पास एक पोस्ट पेड प्लान था वोडाफोन का। तो अब मेरे पास ऑब्वियसली बात है पुरानी करेंसी थी, दो हजार रुपये, सॉरी पाँच सौ के और हजार के नोट थे। अब कुछ तो हमारे बैंक में जमा हो गए, कुछ लोगों ने ले लिए, कहते ना भाई हमें दे दो हम तो चला लेंगे, और कुछ मेरे बच गए। तो वोडाफोन वालों का एक मैसेज आया, कहते कि आप अपना बिल और एडवांस पेमेंट इस कियोस्क पे जाकर जमा कर सकते हो। वो कियोस्क मेरे घर से दो किलोमीटर दूरी पर था। अगर कोई बच्चा रोहिणी से इस वीडियो को देख रहा है, सेक्टर तीन और सेक्टर सात का डिवाइडर रोड, जहां पर वो बालाजी शेख वाला है, उसके जस्ट सामने वोडाफोन का एक कियोस्क आज भी शायद है, अब तो खैर वीआई हो गया, तो उसका एक कियोस्क था, मशीन थी, तो वहां पर जाकर आप कैश दे सकते हो और वो आपका बिल के अंदर जुड़ जाएगा। तो भाई साहब मैंने बीस हजार रुपये जमा करा दिए। अब मेरा फोन का बिल मंथली जो आता था वो तीन सौ रुपये, साढ़े तीन सौ रुपये आता था। तब तो इतने फोन भी नहीं होते थे, ठीक है ना। तो इंटरनेट विंटरनेट का बिल इतना ज़्यादा होता नहीं था उस समय की बात आपको ही पता है, कोविड से पहले इंटरनेट कौन ही इस्तेमाल कर रहा था इतना ज़्यादा, हो रहा था लेकिन बहुत फेसबुक चलाने के लिए हो गया, व्हाट्सएप चलाने के लिए हो गया, वो भी खोलते थे बंद कर देते, खोलते थे बंद कर देते थे। तो वो तीन सौ रुपए बिल आ रहा है महीने का तो साल का कितना हो गया? छत्तीस सौ, तुम्हारे भाई ने जमा करा दिया बीस हज़ार रुपया। तो अब देखो, वो तो आने वाले कई सालों के लिए हो गया ना। तो उसको बोलते हैं प्रीपेड एक्सपेंस, ये जानते हो ना, प्रीपेड एक्सपेंस। लेकिन मैं उसको कभी भी कैश में कन्वर्ट नहीं करा सकता हूँ, वो तो बिल चला गया, वो मेरे को देंगे थोड़ा ना वापसी। यार मुझे ऐसा क्यों लग रहा है ये मेरे ऊपर ये कल की सी नजर आ रही है, थोड़ा इधर हो जाते हैं यार। हाँ जी, तो वो बीस हजार में वापसी थोड़ा ना आएँगे, दे दिए भाई। तो ऐसे सेट को बोलते हैं फिक्टिशियस सेट। भाई है तो मेरा सेट, फोन तो मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ, लेकिन ये इसके सारे सिम्टम एसेट वाले नहीं है। तो एग्जाम्पल में दो ही याद कर लो, वैसे दो तीन होते हैं, लेकिन अभी फिलहाल के लिए दो याद कर लो, एक है प्रीपेड और एक है एक्रूड, ठीक है ना, एक्रूड इनकम, प्रीपेड एक्सपेंस। फिर आया मान्या ढींगरा का, ये दोबारा आ गया, दो बारी आ गया भैया ये तो, सॉरी टीम मिस्टेक, दो बारी आ गया है। और ये हमारे एंड ऑफ द क्लास आ गई। चलो जी, तो 40 मिनट के डाउट सेशन हुए हैं, मजा आ गया। जिन जिनके डाउट्स रह गए हैं, अगर रह गए हैं तो या तो डाउट बड़े छोटे होंगे, या ऑलरेडी हमारी लेक्चर्स में कवर हो चुके होंगे, या हमारी टीम से मिस हो गए होंगे, which is sorry for that, ठीक है ना। अगले वन शॉट के अंदर, अगले उसके अंदर कन्वर्ट करने की कोशिश करूंगा। अब आपके दो काम है, एक तो प्यारा जिस जिसके कमेंट आए हैं भैया यहाँ पर, प्यारा प्यारा कमेंट नीचे छोड़ना है। दूसरा आपको ये बताना है कि कैश बेसिस और एक्रूअल बेसिस का वन शॉट आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, वो भी बता दो। इसके अलावा आपके डाउट कुछ मिस हो गए हो तो वो भी हम बात कर सकते हैं इसी लेक्चर में। और फिर आपको वेट करना है जर्नल का, बहुत प्यारा चैप्टर बना रहा हूँ, लिटरली मैं वादा करता हूँ तुम्हें मोहब्बत हो जाएगी जर्नल से। लेकिन एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो और दोस्तों तक पहुंचा भी दो। जितना प्यार बांटोगे उतना बढ़ेगा, कर भला तो हो भला। मिलूंगा अगले लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice.